नमस्कार आप देखरें TNP News, मैं हूँ आपके साथ दिक्षाचाफरी कन्नाटक में चनम पर चुनावीत आपमान, पियम मोदी ने कॉंग्रेस पर साधा निशाना कहा वाई नॉट में PFI की मदद ले रही है कॉंग्रेस तन्नाटक के बेल लावी में कॉंग्रेस पर बरसे पियम मोदी कहा शहजावे को मुगलों के अत्याचार ग्यात नहीं आते पियम मोदी ने कहा कि एबियम के बहाने कॉंग्रेस ने भारत की लोगतंत को बदनाम करने की कोशिश की दस साल में भारत और शक्तिशाली हुआ पीम ने का 25 करोण लोग गरीबी से भार निकले भारत जब आगे बढ़ता है हर भारत वासी तोग होता है लोग स्वर चुनाम की बीच कॉंग्रिस को बड़ा छटका दिल्ली कॉंग्रिस अधर्श अर्विंदर सिंग लवली ने अपने पत से दिया इस्तिफा अर्विंदर सिंग लवली ने दीपववारिया के साथ अन्वन के चलते छोड़ा पत दिल्ली कॉंग्रिस अधर्श ने दिया इस्तिफा लवली के इस्तिफार बोले शहजाद पुनेवाला एक तरफ प्रियमूदी के मिशन और विजन वाली पार्टी और गडवन्दन है कहा ये टुक्रे टुक्रे पार्टी दिली कॉंग्रिस अधर्श अर्विन्दर सिंग लवली का इस्तिफार कॉंग्रिस ने ता संधी दिक्षित ने दी प्रितिक्रिया कहा अपनी पुरानी साख को लाने के लिए कर रहे है संधर्श दिली कॉंग्रिस के अधर्श अर्विन्दर लवली के इस्तिफ़े के बाद कॉंग्रिस में बड़ी रार कॉंग्रिस से इस्तिफार दे चुके राच कुमार चोहा ने दिली कॉंग्रिस में भारी दिपक बवारिया का मांगा इस्तिफा एडी ने अमादी पार्टी विधायक अमांतुल्ला खान को फिर भेजा समान 29 ऐप्रेल को पीश्मनी का दिया आदेश जमन्त कोटने अमांतुला खान को 15,000 के निजी मुचलके पे दिथी जमानत महादेव बैटिंग एप मामले में गिरफतार हुए एक्टर साहिल खान कोट में आज ही होगी पेशिए पुम्माई पुलिस का बड़ा एक्शन एक्टर साहिल खान को पुलिस ने किया गिरफतार दिली सरकार में आप नेता आतिशी वॉक्षॉन वॉक्षॉन केजरिवाल कारिकरब में हुई शामिल सौरभ भारदास ने जेल का जवाब बोर से शुरू किया अभियान दिली में कॉंग्रेस की केंद्रे चुनाब समिती की हुई बैठक अमेठी और राय बरेली स्रीट को लेकर मंतल समिती ने अंतिम निर्ण गांधी परिवार पर छोड़ नामंकन से पहले अउधा में रामलला की दर पर पहुँची केंद्रे मंत्री इसमिती रानी रामलला का दर्शन करकी पूचा अर्चना हमदवाद में राहूल के बयान पर अमिशा का पलटबार का आरक्षर पर लोगों को गुमरा कर रहे राहूल आरक्षर को कोई हाथ नहीं लगा सकता सपा के गढ़ में आद गरजेंगे हमिशा मैंपूर में हमिशा की चुनाफी रेली नुमाईश पंडाल पर जनसवाद को करेंगे संबोदित बरेल्मे स्लेम योगी ने जनसवाद को किया संबोदित का हमें गरीब और कमजोरू की जमीन पर कमजा करने वाली माफिया सरकार नहीं चाहिए बीजीपी प्रित्याशों की पंदरवी लिस्ट जारी प्रमोध महाजन की बेटी पूनम महाजन का कटा टिकेट वकील उज्वन निकम को बीजीपी ने दिया के गए प्रमोध में पेश गोईले मौनिव वक के दुरान लोगों से की मुलाकात का अप पियम मोधी के काम काम मिल रहा आश्चिवाद बलरामपूर में सियम विश्रुदेव साय ने कॉंग्रेस पर जम कर बोला हमला का कॉंग्रेस के पास कोई मुद्दा नहीं है चत्यसगर की डिप्टी सेम गरूर साव ने कॉंग्रेस पर कसा तंच कहा देश में कॉंग्रेस विपक्ष बनने लाइक भी नहीं अनौस दोर में पहुंचे सपा प्रित्याशी अकलेश यादव अवन्ती वाई लोधी प्रकी प्रतिवाँ पर किया माले अरप्र अकलेश यादव निक्या रोप्षू जमू कश्मीर के बांधीपुरा में पिपल्स डेमोक्रिटिक पार्टी का सम्मेलन युवा जिरा अद्रक्ष के पक्ष में लगाए नारे सम्मेलन में काफी संक्या में शामिल हुए लोग मद्विदेश के बैतूल में रामू टेकम के पक्ष में इंडिया गडवन के आईजित की गई आमसभा पूर्व मंत्री और पूर्विधायक समेथ आपके नेता हुए शामिल बैहार के बेतिया में स्वास्त कर्वियों ने निकाला मत्तारता जाग्रूप रैली एनम समेथ सभी स्वास्त कर्वियों ने रैली निकालकर पहले मत्तदान फिर जल्पान का दिया नारा चतरपुर में फिर विवादों में धीरेंद केशर शास्त्री का भाई शालिक गर्राम गर्ग पर मारपीट का लगा आरोग शालिक गर्रम गर्ग पर पुलिस ने की एफ़ायार युफिके गॉंडा में बिजनी टांसफर उसे फ़नीचर दुकान में लगी भी शडाग लोगों में मची अफरा तफरी नारास लोगों निकिया प्रदश्च्ट नैनिताल की जंगलों में लगी भी शडाग आग बुझाने के लिए लगे सेना के हेलिकॉप्टर सेना ने सभाला मोर्चा मणी पर में फिर भड की हिंसा दो समिदाओं की बीच गोल्यबारी ग्रामीडों खोसरों से स्थानों में भेजा जारा 36 के रायपूर में लोग समझ अनाव को लेकर पुशासन सक्त कई जगह पो पुलिस ने चलाया चेकिंग अभ्यान मद्वदेश के जबुआ के जंगल में लगी भी शडाग सुच्ता मिलने पर पहुंची तैसिलदार सी एमो समेद मन्विबाद के करमचारी कड़ी मशकत के बाद आग पर पाया गया काबो यूपी गासियवाद में गुदा में लगी भी शडाग लोगों में मची अपरा तफरीक कड़ी मशकत के बाद आग पर पाया गया काबो नोडे सेक्रिब 65 की एक इमारफ में लगी भी शडाग दमकल की गाड़ियों ने आग पर पाया काबो जमु कश्मीर के पहाड़ी लाकों में ताजा बरवारी पुंच और अजोरी से जोड़ने वाले मार्क में हिमपाद पुलमर्ग मुगल रोड किस्तवार डोंडा में बरवारी लगतार बरवारी के चलते कई सड़के बंद बरफ की चादर से ठका कश्मीर गुजरा टाइटेंस और रोयल चेलिंस बैंगलूर के बीच होगा मुकाबला नरीन मुदी स्टेडियम में होगा मुकाला जीत की लेग को बरकरार रख पाईगी आसे भी हाई शर्मा की फिल्म रूसलान रिलीस होते ही फ्लॉप दूसरे दिन भी नहीं कर सकी दमदार कमाई ओपनिंग डे पर सिफ 55 लाख रुपए कमाई सुनुसूत का वाट्सअप अकाउंट पिसले 36 घंटों से अक्टिव नहीं इस परिशान पर नाराजगी जाहिर करते हुए अक्टर ने सोशल मीडिया पर फोस्ट पर कमपनी से से ठीक करने की अपीडिती किष्णा मुखर जी ने इस चुप शगुन के मेकर्स पर लगाया है रस करने का आरोप मेकर्स ने उन आरोपों को बताया फर्जी परिणी दी चोपना ने इंडस्ट्री में अपने शुरुआती स्ट्रगल के बारे में बात की बजन कम करने के लिए ट्रेनर का नई उठा पाई थी खर्चा फिल्ग्रा मार्केट सेट्स से ररवीन कपूरा साइपलवी की तस्वीर आई सामने राम सिता के अफ़तार में आई नस है और अब बात करते हैं खबर की इस वक्ती बड़ी चानकार निकल के सामने आ रही है केज जिवाल की याजका पर सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई पर सुप्रीम कोर्ट में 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 कल सुनवाई होगी केश्रिवाल ने अपनी गिरफतारी और इमान को चुनौती दिया इस मामले को लेकर सुनवाई हूरी है केश्रिवाल की याचका पर सुप्रीम कोर्ट में कल सुनवाई होगी की बड़ी जानकारी बता रहे हैं इस वक्त को लेकर केजरिवाल ने अपनी गिरफतारी और रिमान को चुनौती दी है तो बड़ी जानकारी आपको बता दे इस वक्त की कर इस मामले को मामले में सुनवाई होगी सुप्रीम कोड के आदेश को लेकर आपको बता दे एडी ने क केजरिवाल की याजका का विरोध किया है तो लगातार अर्विन केजरिवाल की जो मुसीवित हैं थबने का नाम नहीं ले रही है इससे पहले भी केजरिवाल ने अपनी ग्रफतारी रिमांट को लेके चुनौती दी और इसको लेकर कल फिर इसको लेकर सुप्रीम कोर्ट में स से जवाब मांगा था और जिसे एडी ने दाखिल कर दिया था जादा जानकारी के लिए हमारे सम्मादा था शिवम पांडे फोन लाइन पर जो चुके हैं शिवम केज़िवाल की याजका पर कल सुनवाई होनी है क्या जानकारी निकल के अभी तक सामने आ रही है बिल्कुल इच्छा जी आपको प्रताना चाहूंगा कि साबतार से देखा जाए कि सुप्रेम कोड ने जब अर्विन केज़िवाल के वकील की तरफ से याजका दायर की गई तो सुप्रेम कोड ने एडी से जबाब मागा तो तो एडी ने कई पेजों में सबूत के आधार पर सुप्रेम कोड में जब्राब्दााकिल किया था आब लेकिन कहिन कहीं ये देखना हो... कि केश्रिवाल जेल में है और वहीं उनकी पत्नी सुनीता ने कल दिल्ली में पहला रोडशो किया और इस दौरान वो जनता से उन्होंने भावुक अपील भी किया है तो एक तरफ यहाँ पर अर्विन केश्रिवाल की पत्नी लगातार जनता के भी जा रही है रोडशो करती लेकिन लगातार देखा जाती इस बार आम आदमी पार्टी लगातार लोगों के बीच में जा रही है और साप्तास उनका कहना है कि जेल का जबाब बोर्ट से यानि कहीं ने कहीं देखा जाता तो अर्विन केश्रिवाल जेल में है लेकिन जो लोकसभा का चुनाओं का होग लेकिन देखा ये भी जा रहा है कि लगातार बीजेपी आमादी पार्टी पर हमला भर भी है क्योंकि दिल्ली बात करें अर्विन केश्रिवाल की पतनी की सुनीता केश्रिवाल की तो वहीं बीजेपी की तरब से दिल्ली की रावडी देवी बताया गया है सुनीता केश्रि कर रहें कि इस बार अगर अरविन केज़ी वाल को जेल से बाहर निकालना तो कहीं ने कहीं आप लोग आम आदमी पार्टी को मद्दान कि जैए तो लगाता है उनकी चुनाओं चैंपेंग भी जेल का जबाव वोड़ से वाला चल रहा है लेकिन लगा लगा जगा जगा तेख जागे तवाम जानकारी साजा करने के लिए शिवम आपका बहुत-बहुत शुक्रिया। अब सीधे ले चलते हैं आपको करनाटक जहाँ पर पिधार मंत्री क्या कुछ कह रहा आइए आपको समगादे हैं। आप इन से सहमत है क्या इस बासा से सहमत है क्या क्या अपने पापों को छिपाने के लिए देश के राजा महराजाओं को गाली गलोज करना उचीत है क्या यह शुभा देता है क्या कॉंग्रेस का ट्रेक रिकॉड रहा है तो उसने भारतिय संस्कृति को नस्ट किया भारत के इ इतियाद नहीं रखा उसको तोड़ा मरोड़ा है कॉंग्रेस का मकसद यही था कि छत्रपती सिवाजी महराज महरणा प्रताप ऐसे महान योद्धाओं का इतियाद अगली पीड़ी को पता नहीं चले यह साजादे बहारे राजा महराजाओं को गाली देते उसको मालूम नही चत्रपती सिवाजी महराज ने पानी में जो काम कि देऊजमाने में पानी पर जो प्रबंदन किया था आज भी बड़े-बड़े इंजिनियरों के लिए एक बहुत बड़ा शीखने वाला काम है आपको तो स्रीफ इतना ही समझ आता है कि सिवाजी महाराज गोडे पर बैटे सिवाजी महाराज देतरी छोटी-छोटी चीजों की चिंता की थी समाज की भलाई के लिए आप उनको गालियों दे रहो और उनके मुँझ से किसी नवाब के लिए गाली सुनी भई किसी सुल्तान के लिए गाली सुनी क्या किसी बादसा के लिए गाली सुनी क्या गोट बैंग लोग पूछ रहे हैं कि कॉंग्रेस टुस्टी करने के लिए और कितना पतन होगा लोग पूछ रहे हैं साथियों इस छेत्र का भारत के इत्यात में बहुत उंचा स्तान है यहां से कदम राजबंश ने लंबे समय तक साथ संज की कनड़ा भासा की जो सेवा कदम राजबंश ने की है क्या उसे कोई कनड़ी का भुला सकता है क्या मैं सुरू राजगराना वड़ियार राजवोंस ने सिक्षा सहीध हर सेक्रा ने कितने ही काम किये है अरे मैं गुजरात चाहता हूँ मेरा गाउं बडोदा गायकवार स्टेट में हुआ करता था और बडोदा के महराज गायकवार उन्होंने बाबा साब अमबेडकर की प्रतिभा को देखा था बाबा साब अमबेडकर को बडोदा ले गए बाबा साब अमबेडकर को अपने पांस रखा और बाबा साब अमबेडकर को विदेश भेजने का पूरा प्रभन महराजा गायकवार ने किया था और देश को बाबा साब अम्बेट कर मिले थे लेकिन भाईयो बेनो यह हमारे राजा महराजों का योगरान शाहजादे को अत्याचारी लगता है आप ऐसे लोगों को माप कर सकते हो भाई करनाटका सहीद पूरा देश का इतिहास है जहां नवाबों ने, सुल्तानों ने, बात्साहों ने आम नागरी को अपर गोर जुल्ब किया त्याचार किये ऐसे सुल्तानों ने हमारे मंदिरों को, हमारे तिर्थों को लूटा, उन्हें तबाग किया लेकिन साहजादे रहे उनको तो क्लिंचेट दे जी और सभी राजाओं महराजाओं का त्याचारी गोशित कर दिया देश को बाटने का, कॉंग्रेस का प्रयास खतरनाक है थातियों, इनसे बचने की जरुत है भाईयों भेनों आपने देखा होगा अब ये साहजादे कह रहे हैं वो चुनाओं के बाद अगर सत्ता में आए पूरे देश का एक्सरे करेंगे, एक्सरे आपका एक्सरे होगा आपके लॉकर का एक्सरे होगा आपके घर का एक्सरे होगा आपके खेत का एक्सरे होगा और वो दूंड के निकालेंगे किसके पास क्या है और फिर अगर जादा है तो हड़प कर लेंगे आपको बता दे करनाटक में तीसरे चरह में मतदान इसी के चल दे प्रधान मंत्री मोधी वहाँ पर पहुचे हुए थे दोरान बो लोने जन्ता को संबोधित किया और लगतार कॉंग्रेस पर उनने निशाना साधा है मलाल इस ब्लूटे में बस अता हैं देखते रे टीन पीनियोस नमस्कार